अस्सलाम वालेकुम। तो आज सुबह ही उठ के मैंने देखा कि सब्सक्राइबर जो है वो मेरे थ्री हंड्रेड हो चुके हैं। Thank you so much. तो मुझे बनाना था कुछ मीठा तो मैंने काफ़ी दिनों से ये वीकफील्ड का custard पाउडर लाए हुए थे, लेकिन नहीं बनाया तो सोचा आज बना देती हूँ। जिसके लिए सबसे पहले मैंने फ्रूट्स को अच्छी तरह से धो के काट लिए। मैंगो थे, बनाना था, थोड़े से लीची भी थे एंड साथ में था अनार। custard बनाने के लिए ही मैंने अनार मंगवाया था, लेकिन यहाँ पर मेरे साथ हो गया था स्कैम। पिंक कलर का निकल गया, मुझे लगा था रेड होगा, डायमंड की तरह काफ़ी अच्छा लुक आता है उससे, लेकिन कोई नहीं, उससे बना लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है, लेकिन थोड़ा सा दूध मैंने कटोरे में निकाल लिया है। उसमें मैं मिलाऊँगी custard पाउडर ठंडे दूध में, क्योंकि गर्म दूध में अगर आप custard पाउडर डालोगे तो लम्स पड़ जाता है। मेरे साथ ऐसा हुआ था, तो आप ऐसा कभी मत करना। फिर मैं दूध में डाल दूँगी चीनी। दूध जितना है उसके हिसाब से आप चीनी ऐड करो एंड जो custard का मैंने मिश्रण बनाया था अलग से कटोरे में, उसको डाल दूँगी, इससे लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। तो अब मैं इनको धीरे धीरे चलाते रहूँगी। गैस को मैंने रखा है मीडियम फ्लेम पे। पाँच से सात मिनट मैं करीबन इनको चलाती रहूँगी और पाँच सात मिनट बाद ये थोड़ा सा गाढ़ा बन चुका है, तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी एंड रख दूँगी इसको ठंडा होने के लिए। गर्म दूध में फ्रूट्स मैंने नहीं डाले, ठंडा होने के बाद ही मैं सारे फ्रूट्स को ऐड कर दूँगी। और अगर ये गर्म होगा तो आप इसको फ्रिज में भी नहीं रख सकते, तो ठंडा होने के बाद ही फ्रूट्स को ऐड कीजिएगा। फ्रूट्स ऐड करने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी मैं और सीधा इनको डाल दूँगी मैं फ्रीज़र में सेट होने के लिए। मैंने इनको रखा फ्रीज़र में दो से तीन घंटे। आपके पास टाइम कम हो तो एक घंटे में भी ये सेट हो जाता है। ठंडा होने के बाद चिल्ड सर्व कीजिए, काफ़ी टेस्टी होता है। हम सभी ने फैमिली ने मिलकर खाए एंड थ्री हंड्रेड सब्सक्राइबर को सेलिब्रेट किया। Thank you. Channel को subscribe, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। बाय।